जिसमें हम सेशन नंबर टू स्टार्ट करेंगे MANAGING HEADERS। हमने लास्ट वीडियो में पैराग्राफ्स अरेंज करना देखा था कि जब हम बुक्स लिखते हैं, न्यूज़पेपर्स में आर्टिकल्स लिखे जाते हैं, तो उसमें आपको पैराग्राफ्स किस तरह से अरेंज करने चाहिए, उसका अलाइनमेंट कैसा करना चाहिए। तो अब हम इसमें उन्हीं चीज़ों में हेडर्स और फुटर्स डालेंगे। तो MANAGING HEADERS के बारे में हम पढ़ेंगे इस वीडियो में। फुटर को नेक्स्ट वीडियो में मैंने रखा है ताकि वीडियो लेंथ ज़्यादा ना हो और आपको पढ़ने में आसानी हो। तो MANAGING HEADERS जो है, इसमें हम ये पढ़ेंगे कि हेडर्स और फुटर्स के बारे में पहले इंट्रोडक्शन देता हूँ मैं, और उसके बाद फिर हेडर्स को हम कैसे अरेंज करते हैं, अलाइन करते हैं और सेट करते हैं, वो सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो हेडर्स की अगर हम बात करें तो हेडर्स एक्चुअली में होते क्या हैं। जब बुक्स हम देखते हैं, हमारे सामने बुक होती हैं या फिर न्यूज़पेपर्स हम पढ़ते हैं या फिर मैगजीन्स हम पढ़ते हैं, तो सपोज़ न्यूज़पेपर अगर हम पढ़ रहे हैं तो जो न्यूज़पेपर हम पढ़ते हैं उस न्यूज़पेपर में सबसे ऊपर छोटी सी लाइन बनी हुई होती है जिस पे उस न्यूज़पेपर का नाम हर पेज पे आता है। वो न्यूज़पेपर का नाम, डेट, डे, पेज नंबर, ये सारी चीज़ें उस पर हर एक पेज पे लिखी हुई होती है न्यूज़पेपर पे। तो क्या ये हर बार प्रिंटिंग के टाइम पे सेट करते हैं? नहीं। तो ये हेडर को एक बार बनाना पड़ता है और ये हर पेज पे ऑटोमेटिकली आ जाता है। तो ये हेडर की सेटिंग्स में भी होता है। अगर आप चाहें सिर्फ एक पेज पे चाहिए तो you can apply it on one page, and अगर आपको मल्टीपल पेजेस पे चाहिए तो हम वो भी कर सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें हम सीखते हैं। उसके बाद अगर कोई मैगज़ीन है सपोज़, तो जिस नाम से मैगज़ीन है वो मैगज़ीन का नाम हेडर पे लिखा जाता है और फिर उस मैगज़ीन में पेज नंबर्स भी लिखे जाते हैं। तो कई मैगज़ीन्स में पेज नंबर जो होते हैं वो हेडर में दिखते हैं और कई पेज नंबर्स जो फुटर में दिखते हैं। तो फुटर क्या है एक्चुअली में? फुटर जो होता है जो बॉटम ऑफ द पेज दिखता है हमको, और हेडर जो होता है वो हेडिंग ऑफ द पेज पे हमको टॉप ऑफ द पेज पे दिखता है। तो हेडर एज हेडिंग यूज़ किया जाता है हमेशा, और फुटर जो होता है जनरली पेज नंबर्स के लिए यूज़ किया जाता है। तो हम स्टार्ट करते हैं इसमें कि हम सेटिंग्स क्या-क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़ कि हम हेडर लगाएँगे कैसे। तो जो इंसर्ट टैब होता है, इंसर्ट टैब के अंदर हेडर एंड फुटर ग्रुप है। उस हेडर एंड फुटर ग्रुप के अंदर आपको हेडर का ऑप्शन मिलेगा। उस हेडर के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपको डाउन लिस्ट में पूरी डिस्प्ले लिस्ट दिखेगी, उसमें आपको अलग-अलग टाइप के हेडर्स दिखेंगे। जो भी जिस स्टाइल का हेडर आपको चाहिए आप उस स्टाइल का हेडर सेलेक्ट करो। उसके बाद जैसे ही वो आपका हेडर सेलेक्ट हो जाता है, आपका एक नया टैब ऊपर ओपन हो जाता है जिसको हम बोलते हैं डिज़ाइन टैब। ठीक है, तो वो डिज़ाइन टैब जैसे ही ओपन होगा तो उसमें आपको आपके हेडर की सारी चीज़ें डिटेल्स दिख जाएँगी कि आप उस हेडर की डिज़ाइन कैसी रखना चाहते हैं। उसके बाद उस हेडर में हम क्या लिखना चाहते हैं वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है, तो हम उसमें फटाफट से टाइप कर देते हैं कि हमारा हेडर में हम क्या लिखेंगे। तो जब ये सारी चीज़ें हो जाए तो हम हेडर फुटर ऑप्शन को बंद कर देते हैं।
है ना, डिज़ाइन टैब में, और यहाँ से फिर हम एस्केप बटन दबा के भी एग्जिट कर सकते हैं। अब ये तो हो गया हेडर इंसर्शन, लेकिन इसमें मैंने एडिटिंग तो बताई नहीं कि हम कैसे क्या चीज़ एडिट करेंगे। हमें पिक्चर डालनी है तो पिक्चर कैसे डालेंगे, पेज नंबर कैसे डालेंगे, डेट और टाइम कैसे डालेंगे, तो वो सारी चीज़ें अब हम वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ हम डिस्कस करते हैं to insert date and time into a header. तो जब हम हेडर में डेट और टाइम डालना चाहते हैं तो वो कैसे डालेंगे। तो जो हेडर सेक्शन है, जैसे मैंने बताया था कि आपको हेडर डालना है तो आपको इंसर्ट टैब में जाना पड़ेगा, हेडर फुटर ग्रुप में जाना पड़ेगा, वहाँ से हेडर ऑप्शन लेना पड़ेगा। लेकिन ऐसा बिना करे भी आप डायरेक्ट हेडर की सेटिंग्स ओपन कर सकते हैं। वो कैसे? जो हेडर सेक्शन होता है पेज का सबसे टॉप, वहाँ पे फटाफट से आप डबल क्लिक कर दो तो जैसे ही आप डबल क्लिक करते हो आपको वहाँ हेडर का सेक्शन अनलॉक हो जाता है और वो हेडर दिखता है और फटाफट से ऊपर उसी समय पे डिज़ाइन टैब भी आ जाता है। तो फटाफट से डिज़ाइन टैब पे जाओ और जैसे ही आप डिज़ाइन टैब पे जाते हो वहाँ पे आपको डेट एंड टाइम का ऑप्शन दिखता है इंसर्ट ग्रुप में। डिज़ाइन टैब के अंदर ध्यान रखना, डिज़ाइन टैब के अंदर इंसर्ट ग्रुप, उसके अंदर आपको मिलेगा डेट एंड टाइम। तो यहाँ पे डेट एंड टाइम पे जब आप क्लिक करेंगे तो एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जिसमें वो आपको सारे फॉर्मेट्स दिखाएगा कि आपको डेट और टाइम किस फॉर्मेट में चाहिए। आपको जो फॉर्मेट चाहिए सिलेक्ट करो एंड ओके कर दो। जैसे ही आप ओके करते हो आपको हेडर में डेट और टाइम वहाँ पे दिख जाएगी और इस तरह से आप वहाँ पे हेडर फुटर क्लोज कर दो। This is how you will add date and time. अब हम नेक्स्ट आते हैं, आपको पेज नंबर जब डालना हो तो पेज नंबर आप कैसे डालोगे। तो फिर से वही चीज़, डबल क्लिक करेंगे हम हेडर सेक्शन में और उसके बाद जैसे ही आप डबल क्लिक करते हो डिज़ाइन टैब दिखेगा। फटाफट से डिज़ाइन टैब पे जाओ। डिज़ाइन टैब पे जाने के बाद आपको हेडर एंड फुटर ग्रुप दिखेगा। जब आप हेडर एंड फुटर ग्रुप पे देखोगे तो वहाँ पे पेज नंबर का ऑप्शन दिखता है। वो पेज नंबर ऑप्शन पे जब आप क्लिक करोगे तो एक ड्रॉप डाउन मेन्यू आएगा कुछ इस तरह से। ड्रॉप डाउन मेन्यू जो होगा उसमें आपको पेज नंबर की स्टाइल्स दिखाएगा कि आपको पेज नंबर किस स्टाइल में चाहिए, page one of one, page one या सिर्फ वन, जो भी आपको स्टाइल चाहिए उस तरह से आप इसमें सेट करके क्लोज कर दोगे तो इस तरह से आपका हेडर में पेज नंबर भी आ जाएगा। नाउ बात आती है अगर मैं मेरे हेडर में कोई इमेज डालना चाहूँ तो वो कैसे डाल सकता हूँ। तो उसके लिए भी सिंपल सी बात, वही चीज़, हेडर सेक्शन पे जाके डबल क्लिक करो, वो अनलॉक हो जाएगा, डिज़ाइन टैब आएगा, फटाफट से डिज़ाइन टैब पे जाओ। डिज़ाइन टैब पे जाने के बाद इंसर्ट ग्रुप में पिक्चर का ऑप्शन दिखेगा। तो पिक्चर के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पे फिर आपको एक इंसर्ट पिक्चर का डायलॉग बॉक्स ओपन होगा जो आपको आपके पीसी में से पिक्चर्स को ब्राउज़ करने है के लिए हेल्प करेगा। जैसे ही आप ब्राउज़ करते हो, आप पिक्चर पे सिलेक्ट करो, ओपन करो और ओके कर दो, इंसर्ट कर दो। तो जैसे ही आप इंसर्ट करोगे आपके वो हेडर सेक्शन में इमेज आ जाएगी। आप उसका अलाइनमेंट सेट कर सकते हो बाद में उठा के उसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके, जो भी आप चाहें, जिस तरह से चाहें उस तरह से आपका वो ऑप्शन जो है, पिक्चर जो है वो सेट हो जाएगी।